जय हिंद स्टूडेंट्स। अब जैसे जैसे सीडीएस के exam पास आता जा रहा है, स्टूडेंट्स के मन में सबसे बड़ा सवाल है कि सर ये जीके का टफ टॉपिक इंडियन History कैसे प्रिपेयर किया जाए, कौन-कौन सी ऐसी बुक्स हैं जिन्हें हम लोग रेफर कर सकते हैं और सबसे पहले कौन से ऐसे Important topics हैं जिनकी हम तैयारी करें। अब अगर सबसे पहले बात की जाए तो इंडियन History में CDS exam में अगर हम लोग देखते हैं सो CDS exam में अराउंड 15 टू 20 क्वेश्चंस आपको इंडियन History से मिल जाते हैं। ठीक है, कई कभी exam में 17-18 क्वेश्चन आ गए तो कभी 20-21 क्वेश्चन आ गए, तो इसी के अराउंड, ठीक है, 20 प्लस माइनस 3-4 जो है वो एक रेंज रहती है नंबर ऑफ History क्वेश्चंस की। अब History के हमने क्वेश्चंस तो देख लिया, अब History की हम तैयारी कैसे करें ये सबसे बड़ा मुद्दा उठता है। ठीक है, दूसरा CDS exam में ऑलमोस्ट 4 महीने का टाइम है, तो क्या 4 महीने में तैयारी हो सकती है? हाँ, ये भी एक बड़ा सवाल है और बिल्कुल तैयारी हो सकती है। बट कुछ अगर मैं आपको जरूरी बातें बताऊं तो इंडियन History में आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर आप फॉर एन एग्जाम्पल अगर हम ये मान के चलें कि 20 क्वेश्चंस exam में आए, ठीक है, इस 20 क्वेश्चन में से 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बहुत ट्रिकी होंगे। ठीक, ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा ट्रिकी होंगे। ट्रिकी होने का क्या मतलब है? हो सकता है बहुत कोई स्पेसिफिक आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन हो, बहुत स्पेसिफिक कोई एंशिएंट History का क्वेश्चन हो, और कई बार ऐसा हो सकता है कि इन्होंने वहां पर कोई फैक्ट ही पूछ रखा हो जिसके बारे में यूजुअली स्टूडेंट्स को जानकारी नहीं होती। अब आप लोगों का जो टारगेट है वो रिमेनिंग जो 15-16 क्वेश्चंस हैं इन्हें करना आपका टारगेट है। इस 15-16 क्वेश्चंस में से 6 टू 8 क्वेश्चंस जो हैं they will be very easy. अगर आपने तैयारी करी है तो ये 6 से 8 सवाल बहुत आसान होंगे। ठीक, इसके बाद अगर हम देखते हैं तो कुछ 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनमें कैलकुलेटिव गेस आप लोग लगा सकते हैं। ठीक है, और अराउंड 2 टू 4 क्वेश्चंस, ठीक है, will be relatively on the tougher side.
ठीक, तो ये जो 15-16 क्वेश्चन है ये एक जनरल ट्रेंड रहता है जिसे हमें तैयारी करनी है। खास बात ध्यान रखिए कि ये जो 3 से 4 बहुत ट्रिकी फैक्चुअल क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है, हर बार आपको पेपर में मिलेंगे, इन्हें देख के अपनी स्ट्रेटेजी आपको बिल्कुल भी नहीं बदलनी है। क्लियर? तो हमें, हमारा एम क्या है? एग्जाम क्लियर करना। हमारा एम ये नहीं है कि जितने क्वेश्चन आ रहे हैं हमें सारे करने हैं, ठीक है। स्मार्ट प्रिपरेशन, यूपीएससी का पेपर है, ऐसा होना बहुत मुश्किल है कि एक स्टूडेंट जीके के सारे क्वेश्चन कर दे। क्लियर? तो हमें स्मार्टली यहां पर पेपर अटेम्प्ट करना है। कई बार हम लोग ईगोइस्ट होके अगर ये ट्रिकी क्वेश्चंस को चेज करना शुरू करते हैं तो कुछ नहीं होता, इससे हम लोग नेगेटिव मार्क्स जो हैं वो बहुत ज्यादा गेन करते हैं। क्लियर? तो हमें ये जो अपनी गलतियां हैं इन्हें सुधारना है और अपनी जो तैयारी है वो मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस जो हैं जिन्हें हम अटेम्प्ट कर सकते हैं उन्हें ध्यान में रखते हुए हमें अपनी तैयारी को अब एम करना है। क्लियर? चलिए, तो अब यहां पर कैसे तैयारी की जाए, कैसे एक स्मार्ट प्रिपरेशन करें, हमारा 4 months में हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, Important topics क्या होने चाहिए, ये सभी चीजें मैं आज आपको इस सेशन में बताने वाला हूं। ठीक, अब सबसे पहले अगर हम आगे बढ़ते हैं कि what is to be prioritised, ठीक है, ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर क्या प्रायोरिटाइज करें हम, ठीक है सर हम एंशिएंट पर ज्यादा ध्यान दें, मेडिवल पर ध्यान दें या मॉडर्न History पर ध्यान दें। ठीक है, अब आपको मेरे हिसाब से पता है कि एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न किस पीरियड की बात की गई है। एंशिएंट जो एक आप ये देख सकते हैं कि हमारे जो अर्ली हिस्टोरिक पीरियड है, इसमें प्री History का जो पीरियड है अर्ली मैन, उसे आप अवॉइड कर सकते हैं, मत पढ़िए, हड़प्पन सिविलाइजेशन से स्टार्ट कीजिए इस टॉपिक को। ठीक, मेडिवल History हमारा ये पीरियड है जब इस्लामिक इन्वेजन हुए, ठीक है, उसके बाद का जो समय रहा वो मेडिवल History रहा। और मॉडर्न History हमारा वो समय है जब यूरोपियंस ने भारत पर आक्रमण किया। ठीक, सवाल उठता है हम किसे प्रायोरिटाइज करें, या देखा जाए तो ROI, return of investment of time, ठीक है, हमने समय किस पर इन्वेस्ट किया और उससे हम कितना आउटपुट निकाल पाए, एक स्मार्ट स्टूडेंट का तो ये कैलकुलेशन होना चाहिए। ठीक, हमेशा ध्यान रखिएगा कि मॉडर्न History जो है वो आरओआई में सबसे ऊपर रहता है। ठीक है, हम जितनी मेहनत करते हैं हाई चांसेस हैं कि मॉडर्न History के क्वेश्चंस जब आते हैं उन्हें हम सही कर पाते हैं। ठीक है, एंशिएंट और मेडिवल History जो है ये थोड़ी सी रटने वाली फैक्ट बेस्ड है। ठीक है, इसलिए यहां पर कई बार ऐसे भी सोर्सेस से सवाल आ जाता है जो शायद आपने ना सुना हो, और कई बार आप शायद टॉपिक पढ़ के गए हैं पर कोई माइन्यूट डिटेल <coughs> पूछ ली गई, उस माइन्यूट डिटेल का कैसे आंसर करा जाए ये ही नहीं समझ आता। ठीक, <coughs> हमें प्रायोरिटाइज करना है मॉडर्न इंडियन History को, ठीक है। अब स्टूडेंट कहेंगे अरे सर मॉडर्न के तो क्वेश्चन ही नहीं आते, ठीक है। ऐसी गलती बहुत स्टूडेंट्स ने करी, ठीक है। क्या हुआ कि 2020 में मॉडर्न History जो है, ठीक है, उसके कम क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। आप देखेंगे कि जो सीडीएस 2 रहा उसमें कम क्वेश्चन आए मॉडर्न History के, ठीक है। उसके बाद दोबारा से 2022 में जो आ, पेपर आए उसमें आपने देखा होगा कि एक पेपर में तो मॉडर्न History का सिर्फ एक सवाल पूछा गया और वो भी एक जनरल अवेयरनेस के जैसा था। क्लियर? काफी स्टूडेंट्स ने क्या गलती करी कि स्टूडेंट्स अगले जो पेपर उन्होंने दिए, ठीक है, उसमें मॉडर्न History को छोड़ के चले गए। उन्होंने मॉडर्न History नहीं पढ़ी और अपने रटते रहे रटते रहे एंशिएंट मेडिवल। बहुत ऐसे टीचर्स भी थे जिन्होंने कह दिया कि मॉडर्न History की तो वेटेज ही खत्म हो गई exam से, ठीक। यूपीएससी जो अपने एक अनप्रेडिक्टेबल नेचर के लिए जानी जाती है, 2023 के पेपर आए, दोबारा से मॉडर्न History जो थी वो वापस आ गई, ठीक। ऐसा ही 2021 में हुआ कि पेपर के बाद अगले जो नेक्स्ट पेपर हुए यूपीएससी ने दोबारा से मॉडर्न History की मेजॉरिटी पूछ ली। 8 से 10 सवाल सिर्फ मॉडर्न History से आ गए, ठीक। स्टूडेंट्स परेशान। अब कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट्स को अगर क्वेश्चन आता भी है पर अगर कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए पेपर में तो उनकी उम्मीदें ही टूट जाती है और उनका ना बिल्कुल जो मोराल है वो डाउन हो जाता है। यही स्टूडेंट्स के साथ हुआ और स्टूडेंट्स इसी वजह से काफी स्टूडेंट्स फेल हुए, ठीक। तो उनका मोराल इतना कम हो गया कि आते हुए भी जीके के क्वेश्चंस वो गलत कराए, ठीक। तो सबसे पहले ध्यान रखिए कि ये जो मॉडर्न History है, ठीक है, it is concept based, okay, it is easy to remember, okay, and third it is interconnected, ठीक है। हर इवेंट अगले इवेंट से इंटरकनेक्टेड है। वो चीज आपको कभी एंशिएंट और मेडिवल में नहीं मिलेगी, ठीक है। एंशिएंट और मेडिवल में कई बार ऐसा फेज है कि वहां पर इंटरकनेक्शन छोड़ो, बीच में कुछ रीजनल किंगडम्स आ गए, क्लियर। तो आप लोगों के लिए मेडिवल और एंशिएंट को रिकॉल करना मुश्किल पड़ जाएगा, बट मॉडर्न को रिकॉल करना कभी मुश्किल नहीं पड़ेगा, क्लियर। सो हमेशा से अपनी प्रायोरिटी मॉडर्न History को रखिए, क्लियर। उसके अलावा मैं आपको एंशिएंट और मेडिवल के कुछ बहुत Important topics बताऊंगा जहां से हर बार exam में सवाल पूछे जाते रहे हैं, क्लियर। चलो अब आगे अगर हम बढ़ते हैं, इसके बाद अगली चीज आती है important books, ओके। वैसे तो अगर हम बात करें तो History में आजकल यूपीएससी जो है एनसीईआरटी बेस्ड स्टेटमेंट्स पूछ रहा है, क्लियर। और आप लोगों के लिए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से, ठीक है, डेली 1 पीएम ओके, ये जो Embibe Achieve Defence CDS AFCAT CAPF and SSB interviews का चैनल है, मैं इसमें कंप्लीट History थ्रू एनसीईआरटीज कवर कर रहा हूँ। Clear? Complete Indian history through NCERTs. So please do join me daily in these live sessions. Okay, और आपके यहाँ पर कंप्लीट History की प्रिपरेशन हो जाएगी। क्लियर? अब इंपॉर्टेंट बुक्स अगर मैं आपको बताऊं तो एनसीईआरटी काफी स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं कि सर एनसीईआरटी हम कौन सी पढ़ें। Clear? So class six, seventh, eighth और ट्वेल्थ, ये चार एनसीईआरटी सबसे ज्यादा जरूरी है। ठीक है, वैसे तो आपको लगेगा कि सर हमने काफी जो बेसिक्स पढ़ा है वो ही आगे आ रहा है। हाँ, काफी रिपीटेटिव अगर लगेंगे अगर आपने नाइन, टेंथ, इलेवेंथ सारी एनसीईआरटीज आपने पढ़नी शुरू कर दी। क्लियर? दूसरा, वर्ल्ड History जो है आप देखेंगे उसके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आ रहे। पिछले तीन से चार साल में भी अगर बात की जाए तो हार्डली एक एक क्वेश्चन जो है वो हर साल पेपर में आया, और वो भी जनरल अवेयरनेस के जैसा है। क्लियर? तो वर्ल्ड History पर अपना टाइम वेस्ट मत कीजिएगा। क्लियर? सिर्फ इंडियन History जो है उसे अच्छे से तैयार कीजिएगा। क्लियर? इसके अलावा काफी स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर मॉडर्न History के लिए, तो मॉडर्न History के लिए आप स्पेक्ट्रम जो बुक है उसे भी रेफर कर सकते हैं। क्लियर? इसके अलावा इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, अगर आपको लगता है कि आपके पास टाइम है तो बिपिन चंद्रा जी की India struggle for independence book भी पढ़ी जा सकती है। क्लियर? तो ये, अ, जो सेट ऑफ बुक्स हैं they are more than sufficient for you. Clear? Remaining question कैसे प्रैक्टिस करें, ठीक है, वो मैं सभी चीजें आपके लिए लेकर आऊंगा। ठीक, चलो अब शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं एंशिएंट इंडियन History के कौन से Important topics हैं जो आपको प्रिपेयर करने चाहिए। ठीक, एंशिएंट इंडियन History में Indus valley civilisation, Aryan civilisation जिसे बेसिकली वैदिक एज कहा जाता है, ठीक है, इसे आप लोग प्रिपेयर कीजिए। जैनिज्म, बुद्धिज्म श्योर शॉट एक से दो सवाल एग्जाम में आ रहे हैं। ठीक है, राइज ऑफ मगध के बारे में अगर आप पढ़ते हैं तो वहां पर महाजनपद, ठीक है, और उनकी कैपिटल्स जो है वो जरूर पढ़िए। क्लियर? इसके अलावा मौर्यन एम्पायर बहुत इंपॉर्टेंट, मौर्यंस के मेजर रूलर चंद्रगुप्त मौर्य से अशोका तक जरूर पढ़िए, और मौर्यंस का डिक्लाइन कब हुआ। ठीक है, इनके बाद यहां पर बीच में कुछ रीजनल किंगडम्स आते हैं। ठीक है, आप देखते हैं के कनवास, कुशाना, सागास, पार्थियंस, ये सभी आए बीच में। क्लियर? तो इनसे सारे किंगडम से कई बार एक सवाल आ जाता है exam में, बट अगर आपने वो किंगडम्स अवॉइड भी कर दिए तो एज सच कोई दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि एक क्वेश्चन अगर आपने सात आठ टॉपिक पढ़े, ठीक है, आपने अराउंड हफ्ते दस दिन उसमें इन्वेस्ट कर दिया और एक क्वेश्चन कर पाए, तो मुझे लगता है वो स्मार्ट अप्रोच नहीं है। क्लियर? मैं भी आपको जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहां से श्योर शॉट क्वेश्चन है वो पहले हाईलाइट कर रहा हूं, जो आपको पहले प्रिपेयर करने हैं। क्लियर? इसके बाद गुप्ता एम्पायर जरूर सवाल पूछा जा रहा है, हर्षवर्धन, पुष्यभूति डायनेस्टी जरूर सवाल है exam में, और संगम एज से भी सवाल पूछा जा रहा है। क्लियर? तो ये सभी टॉपिक्स जो हैं पहले एडवांस में प्रिपेयर करो आप लोग। क्लियर? नेक्स्ट, मेडिवल History. ठीक है, अब मेडिवल History में अगर बात की जाए, ठीक है, टर्किश इन्वेजन से ज्यादा सवाल हैं। तो अर्ली अगर हम इस्लामिक इन्वेडर की बात करें तो मोहम्मद बिन कासिम अरब इन्वेडर, ठीक है, उनके बाद टर्किश इन्वेजन। तो यहां पर आप अरब और टर्किश दोनों इन्वेजन पहले कवर करो, ठीक है, कौन कौन से इनिशियल बैटल्स लड़े गए जिनके बाद यहां पर टर्किश कॉन्क्वेस्ट जो था वो देश भर में शुरू हुआ। ठीक है, दिल्ली सल्तनत आप कवर करेंगे तो दिल्ली सल्तनत में आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट रूलर्स कवर करने हैं। ठीक है, हर डायनेस्टी के कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स थे, पहले उनके ऊपर एम्फेसाइज कीजिए, सभी को रटने की कोशिश मत कीजिए। Okay, Vijayanagar empire, another very important empire, and and two questions are being asked from this topic. Clear? Mughals के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा। आप देखते हैं कि यहां पर बाबर से और औरंगजेब तक का जो समय है वो सबसे ज्यादा जरूरी है, उसे अच्छे से पढ़िए। उनके जो इंपॉर्टेंट बैटल्स थे, इंपॉर्टेंट आर्ट एंड आर्किटेक्चर था, उसे कवर कीजिए। ओके, भक्ति सूफी मूवमेंट से एक सवाल जरूर आपको मिलेगा, एक भक्ति से एक सूफी मूवमेंट से। क्लियर? इसके अलावा प्रतिहार, पाल, पल्लवा, चालुक्यास, राष्ट्रकूटास और ये जो इंडियन फ्यूडलिज्म था बीच बीच में, जो एक तरह से रीजनल किंगडम्स जो स्थापित होते गए, इनसे भी आपको एक एक सवाल मिल रहा है। ठीक है, तो यहां पर आप देखते हैं कि ये भी सभी जो डायनेस्टीज हैं उनके जो सबसे प्रोमिनेंट रूलर रहा उसके बारे में पढ़ो, कोई इंपॉर्टेंट बैटल यहां पर लड़ा गया उसके बारे में पढ़ के जाओ, कोई इंपॉर्टेंट बुक यहां पर लिखी गई उसे पढ़ो। क्लियर? मेडिवल History में आपको ध्यान रखना है कि important battle, okay, art and architecture, okay, और बुक्स एंड ऑथर्स। ये एक ट्रेंड चल रहा है जिससे सवाल सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं। क्लियर? तो कुछ इस प्रकार से आप इसे तैयार कीजिए। ओके, नेक्स्ट, मॉडर्न History, ठीक। अब मॉडर्न History का एक बहुत ही सेट पैटर्न है, क्लियर। आप इसे ब्लॉक्स में तैयार कीजिए, क्लियर। सबसे पहले यूरोपियन ट्रेडर्स आपने पढ़ लिए, ठीक है, उसके बाद ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट आपने पढ़ लिया, ठीक है। अब मराठास का जो टॉपिक है, वैसे तो वो मेडिवल History का हिस्सा रहा, बट मैं आपको बताऊं कि मराठास के सवाल exam में जो पूछे जा रहे हैं वो उनके जो ब्रिटिश के समय पर उनके कॉन्फ्लिक्ट हुए, ठीक है, ब्रिटिश जब मराठन एम्पायर को कब्जे में कर रहे थे उस समय के दौरान जो कॉन्फ्लिक्ट हुए वहां से सवाल ज्यादा पूछे जा रहे हैं, क्लियर। तो मराठा से दो तरह के आपके सवाल आ रहे हैं, एक तो ब्रिटिश कॉन्क्वेस्ट वाले, ठीक है, ओके। उसके अलावा यहां पर अगर देखा जाए तो मराठास का और औरंगजेब का जो कॉन्फ्लिक्ट रहा उससे भी सवाल काफी पूछे गए, clear. So basically Marathas during the times of British, ठीक है, लेटर मुगल्स ब्रिटिश में कैसे मराठास बड़े होते गए उससे आप लोगों को जरूर पढ़ना है, क्लियर। चलो अब इसके बाद अगला, okay, reform movement, civil movement, civil and tribal movements, revolt of 1857, ठीक है। यहां से आपको इन सभी टॉपिक्स में से अराउंड दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे, जहां रिफॉर्म मूवमेंट से यहां वन क्वेश्चन ईच आपको मिलेगा, ठीक है। रिवोल्ट ऑफ 1857 के कॉजेज और एक रिजल्ट, उससे एक सवाल आ सकता है। राइज ऑफ नेशनलिज्म 1885 टू 1905, ठीक है। और इसमें ध्यान रखिए कि प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशंस जो है उन्हें जरूर पढ़ना है, ठीक है। कांग्रेस के स्थापित होने से पहले क्या राजनीतिक गतिविधियां चल रही थी वो पढ़ते हुए जाइए, क्लियर। इसके बाद अगला एक्सट्रीमिज्म कैसे बढ़ता गया, आपका कैसे पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ, कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की गई, कौन से प्रोमिनेंट लीडर्स थे उनके बारे में पढ़िए, कौन से ब्रिटिश लेजिस्लेशंस लाए गए जिनके बाद बाल गंगाधर तिलक जेल में चले गए, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट का होम रूल मूवमेंट चलाया गया, उसने कैसे यहां पर कांग्रेस के पैचअप में योगदान दिया, लखनऊ पैक्ट का क्या रोल रहा, ठीक है, लखनऊ पैक्ट कैसे एक कांग्रेस की पॉलिटिकल History में एक सेटबैक के तौर पर देखा गया, ये सवाल यहां से पूछे गए, clear. Next, Gandhian era 1916 to 1932, clear, ये सबसे इंपॉर्टेंट फेज है, ठीक है। आप ध्यान रखिए कि गांधी जी, ठीक है, 1922 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो था वो खत्म हुआ, ठीक है। उसके बाद 1923 में आप देख सकते हैं कि कैसे स्वराज पार्टी का गठन हुआ। तो स्वराज पार्टी के फॉर्मेशन को, ठीक है, 2023 में 100 साल पूरे हो गए थे, तो स्वराज पार्टी से सवाल आया एग्जाम में, ठीक है। उसी प्रकार 1924 में एक मेजर इवेंट हुआ, गांधी जी ने बेलगाम सेशन को एड्रेस किया, only session wherein Gandhi ji had presided over, okay. <coughs> तो 1924 marks the 100th year of Gandhi ji's participation in Belgaum session, clear. तो उसे तैयार करके जाइए, क्लियर। इसी प्रकार जो आ, आप देख सकते हैं रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज चल रही हैं, ठीक है। 1924 से आप देख सकते हैं कि revolutionary leaders like Bhagat Singh, Sukhdev, Rajguru, Chandrashekhar Azad, Ramprasad Bismil, उनकी राजनीतिक गति, गतिविधियां शुरू हुई, तो उनसे सवाल एग्जाम में आएगा, clear. Next important British legislations क्या रहे, कौन कौन से ब्रिटिश एक्ट्स लेकर आए, ठीक है। तो 1773 से, ठीक है, और 1935 तक के एक्ट्स तैयार कीजिए। उसके बाद एक रिसीडिंग फेज जो रहा, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, उस समय पर नेताजी जो थे एक नए लीडर के तौर पर उभरे, ठीक है। नेताजी का क्या रोल रहा उसे तैयार करो। इसके साथ साथ ट्रांसफर ऑफ पावर में कैसे क्या क्या रोल प्ले किया गया। अब यहां पर अगर हम देखते हैं तीन टॉपिक्स हैं, ठीक है, जिनसे क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आ रहा है, ठीक है। या तो अगस्त ऑफर आपके एग्जाम में आया, ओके, या फिर माउंट बैटन प्लान एग्जाम में आया, ठीक है, या फिर आप देख सकते हैं कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो है उससे सवाल आया, क्लियर। और यहां पर अगर कोई चीज आ रही है तो एक कैबिनेट मिशन प्लान जो है उसे भी कहीं ना कहीं इंटीग्रेट किया जा रहा है, क्लियर। तो ये चार जो प्रिपरेटरी फेज थे उन्हें जरूर प्रिपेयर करना, क्लियर। इसके साथ साथ role of Indian National Army, ठीक है, देश में क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा था, क्या असर रहा, इसे तैयार करो, क्लियर। पार्टीशन एंड फ्रीडम, कैसे यहां पर पार्टीशन किया गया और उसके बाद integration of Indian states, clear. So this is how you have to prepare this entire topic, okay, in depth, in detail, and please do make sure that you do practice all previous year questions and questions while you are practicing these topics. Clear? चलो अगला यहां पर आता है आर्ट एंड कल्चर। तो आर्ट एंड कल्चर ये एक थोड़ा सा रटने वाला टॉपिक है, ठीक है, जिससे टू टू फोर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे। किन किन चीजों से यहां पर क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं, clear. So Indian architecture, sculpture, pottery आ सकता है, Harappan art, Mauryan art, post Mauryan art, Gupta art, South Indian art और मुगल आर्ट से पूछा गया। इंडियन पेंटिंग्स जैसे बोधिसत्वास, पद्मपानी पेंटिंग्स पूछा गया, हैंडीक्राफ्ट से पूछा गया, म्यूजिक, इंडियन डांस फॉर्म्स, यहां पर क्लासिकल और फोक डांस जो है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहे, यहां से एग्जाम में सवाल आए। टेम्पल आर्किटेक्चर से सवाल पूछे जा रहे हैं, primarily southern Indian temples. Okay, festivals of India, theatre forms कई बार आप ये देख सकते हैं, पपेट्री के भी सवाल एग्जाम में आए हैं। क्लियर। प्रोमिनेंट इंडियन लिटरेचर, तो बुक्स एंड ऑथर्स जो हैं, जो आपने आ, पहले एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न में पढ़े हैं, उन्हीं को कवर कीजिएगा। ओके, इसके साथ साथ कुछ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं इंडिया में, इनसे भी सवाल आते हैं। ठीक है, ये जो टॉपिक है यूजुअली आप करंट अफेयर्स में भी कवर करते हैं, बट यहां पर भी आपको कुछ क्लासिकल ट्रेडिशनल क्वेश्चन जो है उन्हें तैयार करना है। Clear? So this is how you have to prepare. Clear? अब डेली रूटीन आपको ध्यान रखना है कि एक बार History शुरू करो तो जब तक कंप्लीट ना हो जाए, ठीक है, तब तक History को छोड़ना नहीं है। क्लियर? तो आज के इस सेशन में मैंने डिटेल में ये सभी चीजें कवर करी हैं। ठीक है, प्रिपेयर करो और भूलो मत कि 21 दिसंबर से कंप्लीट इंडियन History मैं आप लोगों के साथ कवर करूंगा through complete NCERTs class sixth to class twelfth. Clear? चलिए, तो आज के सेशन में इतना ही। Will see you all in the next session. जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.